आज हम Candlestick Pattern में हैमर Candlestick Pattern सीखेंगे। हैमर Candlestick Pattern उसकी बॉडी छोटी होनी चाहिए और उसकी वीक उस बॉडी से दो गुना बड़ी होनी चाहिए। अपर शैडो होगी, अगर नहीं होगी तो भी चलेगी, वो कोई मैटर नहीं करता। और कलर उसका रेड हो या ग्रीन वो भी मैटर नहीं करता। लेकिन उसका previous Candlestick Pattern selling side में होगा। सेलिंग साइड के बाद अगर एक हैमर कैटल कैंडल बनती है तो यहाँ पे बुलिश का सिग्नल हमको मिलता है। यहाँ से प्राइस ऊपर जाने की ज़्यादा संभावना रहता है। सेलिंग पैटर्न में क्या होता है, सेलर प्राइस को नीचे ले जाते हैं, लेकिन मार्केट एंड होने तक बायर आते हैं और उस कैंडल को ऊपर लेके जाते हैं और हैमर कैंडल बनाते थे। और यहाँ से हमको ये सिग्नल मिलता है कि ये यहाँ से प्राइस यहाँ से अप ट्रेंड जाने की ज़्यादा संभावना रहती है। तो हैमर कैंडल Price Action के लिए बहुत ही अच्छा कैंडल स्टिक माना जाता है और यहाँ से हम प्रॉफिट बना सकते हैं। अब हम देखेंगे हैमर को ट्रेड कैसे किया जाता है। हैमर जो कैंडल होती है वो बहुत बुलिश साइन दिखाती है, उसको कई बार पिन बार भी कहा जाता है। अगर एक कैंडल सपोर्ट जोन पे जो अगर बनती है तो यहाँ पे बहुत बुलिश का साइन हमको देखने को मिलता है। लेकिन उसकी कंडीशन ये है, जब भी एक कैंडल बनती है तो जब सेलिंग का प्रेशर रहता है तो सबसे लो पे एक कैंडल लो बना के अगर पिन बार या हैमर बनाती है तो उसके अगली कैंडल पे सस्टेन होती है, तो हम यहाँ पे बाई की एंट्री लेंगे और हमारा टारगेट होगा जहाँ पे रेजिस्टेंस जोन दिख रहा है ऊपर, वहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, वहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। लेकिन कंडीशन ये है कि यहाँ पे नीचे लो बना के हैमर कैंडल बनना चाहिए अगर वो सपोर्ट जोन पे बनती है तो। और उसको कंफर्मेशन करने के लिए आरएसआई का भी हम यूज कर सकते हैं। इन दोनों के कॉम्बिनेशन करके हम यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं और हैमर कैंडल बहुत बुलिश होती है और इसका हम फायदा उठा सकते हैं। Thank you.